दोस्तों, स्वागत है आपका एक इस वीडियो में। एक और अवस्था adolescence यानी किशोरावस्था के बारे में बात कर लेते हैं छोटे से टॉपिक में। इसकी अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं और गुण जान लेते हैं, क्योंकि हो सकता है ये आपके एग्जाम में पूछ सके। तो क्या होता है किशोरावस्था, आइए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों किशोरावस्था की अवधि 12 से 18 साल मानी गई है। ओके, 12 से 18 साल की अवस्था को किशोरावस्था माना गया। तो मानव विकास की सबसे विचित्र तथा जटिल अवस्था किशोरावस्था कहलाती है। ओके, इसका काल 12 से 18 वर्ष तक रहता है। इसमें होने वाले परिवर्तन बालक के व्यक्तित्व के गठन में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करते हैं। यहाँ देखिए, उसके व्यक्तित्व गठन में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करते हैं। ठीक है, जैसी उसकी संगत वैसा उसका व्यक्तित्व बनेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 12 से 18 साल के बच्चा का बच्चा अगर किसी सही दिशा में चला गया तो उसकी व्यक्तित्व सही दिशा में चली जाएगी, खराब दिशा में चला गया तो खराब दिशा में चली जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में इस अवस्था का विशेष महत्व है। ओके, तो देखिए ई ए किलपैट्रिक ने लिखा है, इस बात पर कोई मतभेद हो ही नहीं सकता कि किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है। होता ही है भाई, बहुत सारे दिमाग में ख्याल आते हैं, झगड़ा वगड़ा बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। ओके, स्टैनले ने क्या कहा था भाई, स्टैनले ने स्टैनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की आवश्यकता है, अवस्था है। ठीक है, तो ये स्टैनले ने कहा था। ये क्यों कहा था विरोध की अवस्था? पता है यहाँ पे ना हम बहुत अपोज करने लगते हैं, विरोध करने लगते हैं, मतलब अपनी ओपिनियन देने लग जाते हैं किशोरावस्था में। किशोरावस्था का शाब्दिक अर्थ देख लीजिए। किशोरावस्था को अंग्रेजी में adolescence कहते हैं। किशोरावस्था शब्द अंग्रेजी के adolescence का हिंदी रूपांतरण है। adolescence शब्द लैटिन भाषा के एडोलिसियर से बना है, जिसका अर्थ होता है परिपक्वता की तरफ बढ़ना। अतः शाब्दिक अर्थ के रूप में हम कह सकते हैं कि किशोरावस्था वह काल है जो परिपक्वता की तरफ संक्रमण करता है या अग्रसित होता है या बढ़ता है। ठीक है, तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? किशोरावस्था का शाब्दिक अर्थ हो गया परिपक्वता की तरफ बढ़ना। ठीक है, क्योंकि किशोरावस्था को इंग्लिश में adolescence कहते हैं और adolescence लैटिन भाषा के एडोलसियर से बना है, जिसका अर्थ होता है परिपक्व की तरफ बढ़ना। तो ये हो गया दोस्तों शाब्दिक अर्थ। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप स्वयं ही परिभाषा बना के लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी कुल्हन के अनुसार किशोरावस्था बाल्यकाल तथा प्रौढ़ अवस्था के मध्य अत्यधिक परिवर्तन का संक्रमण काल है। ठीक है, सबसे ज़्यादा चेंजेस इसमें होता है। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों मानते हैं जासिल्ट सॉरी जारसिल्ट के अनुसार किशोरावस्था वह अवस्था है जिसमें मनुष्य बाल्य अवस्था से परिपक्वता की ओर बढ़ता है। बाल्य अवस्था बचपना से आप परिपक्वता की ओर बढ़ जाते हैं। ओके, स्टेनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है।
फटाक से इसके अच्छा इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Adolescence is the transitional period of a great change between childhood and adulthood. Okay, adult sorry adolescence is the stage by which man progress from childhood to maturity. आप बचपना से मैच्योरिटी की तरफ बढ़ते हैं। और according to Stanley Hall adolescence is the period of a great conflict, tension, storm and the conflict. Okay, तो ये हो गया तीन परिभाषाएं। अब इसकी विशेषता देख लेते हैं। तो चाहे विशेषता कह लीजिए, गुण कह लीजिए, प्रकृति कह लीजिए, एक ही बात हो गई। तो इसमें शारीरिक विकास होता है किशोरावस्था में, मानसिक विकास होता है, कल्पना की बहुलता, सोच में मतलब दुनियादारी की सोच में, इसी में हम खोए रहते हैं किशोरावस्था में, 12 से 18 साल, ठीक है, तूफान का साल, तूफान की अवस्था तक। विद्रोह प्रवृत्ति, विद्रोह प्रवृत्ति मतलब अक्सर पेरेंट्स से मतभेद हो जाते हैं, अपनी ओपिनियन हम देना चाहते हैं। आत्मकेंद्रित होना, वही अपनी ओपिनियन, सेल्फ भी सेल्फ सेंटर्ड, अपना एक विचार हम प्रकट करने लग जाते हैं इस अवस्था में। अपराध वृत्ति, अपराध वृत्ति का मतलब किशोरावस्था में अक्सर हम अपराध की तरफ मूव करते हैं, जैसे कि अपराध की वृत्ति होती है, जैसे कि कुछ गलत संगत या फिर इन चीज़ों की तरफ में बढ़ना, तो अपराध की वृत्ति होती है किशोरावस्था में। मानसिक स्वतंत्रता की भावना, किशोरावस्था में क्या होता है ना कि बच्चे चाहते हैं कि सेल्फ डिपेंडेंट रहे, मतलब बहुत ज़्यादा बाउंडेशन उनको अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा उनको आ, समझाना उनको अच्छा नहीं लगता, तो ये नेचुरल है ना, ये ह्यूमन का नेचर है। और दूसरा वीर पूजा की प्रकृति, मतलब एक ना इंसान किशोरावस्था में 12 से 18 में ना एक रोल मॉडल मानने लगता है, एक इंसान को फॉलो करने लगता है, उसी को कहा गया कि वीर पूजा की प्रवृत्ति। और काम भावना मतलब फिजिकल डिज़ायर हो जाता है, ठीक है, आप ये देखते हैं सेक्सुअल डिज़ायर भी आने लगता है आ, ये एडोलसेंस के अंदर, किशोरावस्था। और स्वाभिमान की भावना मतलब सेल्फ रेस्पेक्ट, ना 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 ये कह कैसे दिया, ऐसा ऐसे कैसे कोई कह सकता है ना, ये कैसे हो सकता है, तो, तो ये स्वाभिमान की भावना होती है, इसी से विरोधाभास होने लगता है। तो ये था दोस्तों आपके सामने 10 कैरेक्टरिस्टिक्स कह लीजिए, गुण कह लीजिए, नेचर कह लीजिए, ये किशोरावस्था की। उम्मीद है दोस्तों कुछ हेल्पफुल रहा होगा। ये सारी वो चीज़ें हैं जो आप ऑलरेडी जानते हैं, मगर हाँ एक बार देख लेने से चीज़ें क्लियर हो जाती है। उम्मीद है दोस्तों अगर एग्जाम में आएगी तो आप इजीली ज़रूर इसको लिख पाएंगे। ओके, अच्छा लगा दोस्तों ये जानकारी आपके साथ शेयर करके। आपको कैसा लगा ये जानकारी पाके प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें, मुझे बहुत खुशी होती है आपके कमेंट्स पढ़ के। मिलते हैं कमेंट बॉक्स में, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत शुक्रिया दोस्तों। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।